उसके बाद अगर आपने किसी को पंच कर दिया तो फिर आप जान तो रिस्ट में आपको दिक्कत होने लग जाती है, जो एक एज के बाद होती होती है और इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं होती। फिर आपने ये यहाँ पर उंगलियाँ घुसानी अपनी, ये मैं बताऊंगा अपनी वीडियोस में आगे चल के। उसकी जो प्राइस थी इस वाले प्रोडक्ट की थे। Hey guys, welcome back to a new video. और वीडियो को शुरू करने से पहले let me hydrate myself. पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीते रहिए क्योंकि हाइड्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी स्किन के लिए। ग्लो है वो स्किन पर रहता है। आपको पता है जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ मैं ट्राई करता हूँ कि आपको वैल्यू मिले। आज जो वीडियो है वो व्लॉग के फॉर्मेट पे है, तो आपको कुछ दिखाऊंगा। मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं करते वहाँ जाके फॉलो कर लेना, the Insta thegroomingworld पर। और बर्थडे पे मैंने ज़्यादा इस बार ज़्यादा चीज़ें नहीं ली हैं क्योंकि मैंने बहुत सारी चीज़ें पहले मैं ले चुका हूँ, कुछ सिस्टम बन नहीं पाया because new year भी करीब है। तो हमारी न्यू ईयर की पार्टी है वो काफ़ी स्पेशल होने वाली है। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि मैं एक फ़िटनेस इंथुजियास्ट हूँ, मुझे फिटनेस से रिलेटेड चीज़ें बहुत पसंद आती हैं, चाहे कोई भी फिटनेस का आइटम है, जिम से रिलेटेड, ट्रैक हो गए, शूज़ हो गए। तो आज भी मैंने कुछ ऐसा लिया है फिटनेस से रिलेटेड ही है। और एक चीज़ नहीं ली, ऐसी तीन चार चीज़ें ली हैं, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये आपके भी काम आ सकती हैं। बहुत सारे लोग इन चीज़ों को नहीं लेते, अवॉइड करते हैं, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि अगर आप जिम में अपने आपका gym bag आपके पास है बढ़िया शानदार सा, तो उसमें ये चीज़ इंक्लूड ज़रूर करें। अब आपको जैसा पता ही है कि मैं बॉक्सिंग वगैरह कर रहा हूँ आजकल, तो बॉक्सिंग करने के लिए ग्लव्स लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखा होगा मैं एक रेड कलर वाले बॉक्सिंग ग्लव्स यूज़ करता हूँ। ये मैंने क्यों लिए हैं, प्रोफेशनली भी मैं नहीं खेल रहा हूँ अभी कोई भी ऐसी गेम, क्योंकि जो लोग फॉलो करते हैं उनको पता है that I have a back problem, major back problem. तो फिटनेस के लिए बॉक्सिंग बहुत अच्छी है अगर आप तरीके से करते हो। तो ये मैंने जो लिए हैं ये मैंने डीकैथलॉन से लिए हैं और मेरा जो साइज़ है वो बारह नंबर का साइज़ है हाथों का, और इनकी जो कुशनिंग है वो बहुत अच्छी है। अगर आप देखोगे यहाँ ये इस तरीके से इसके अंदर ये सेट हो जाते हैं अपना, जैसे आप निकाल सकते हो, और बहुत ही बढ़िया है। मतलब मैंने यूज़ करके देखे थे। वैसे तो आपको डायरेक्टली कभी हाथ नहीं डालना चाहिए।
इन्हें पहनने से पहले आपको बॉक्सिंग स्ट्रैप्स पहनने चाहिए, उससे आपकी जो ग्रिप होती है वो और अच्छी हो जाती है और आपको इंजरी नहीं होती। अगर आप किसी भी तरीके की स्पोर्ट्स एक्टिविटी में हैं तो ये आपकी लाइफ के लिए सबसे अच्छी चीज़ है।
ये थोड़े एक्सपेंसिव हैं, लेकिन अगर आप सीरियसली बॉक्सिंग करना चाहते हो तो थोड़े ठीक ठाक ही बॉक्सिंग ग्लव्स होने चाहिए। जो यूज्ड बॉक्सिंग ग्लव्स होते हैं वो आपको कभी लेना नहीं चाहिए, क्योंकि देखिए इसमें मैंने हाथ डाला, अब मेरे जिम में जो बॉक्सिंग ग्लव्स हैं उसमें दुनिया हाथ डाल रही है। जब दुनिया हाथ डाल रही है तो स्वेट आता है, बहुत सारे लोगों को स्वेट ज़्यादा आता है, किसी को कम आता है। अब आपको नहीं पता किसी ने हाथ धोए हैं नहीं धोए हैं, भी बैक्टीरियल डिजीज़ हो रहा है और वो हाथ उसने बंदे ने डालने हैं, फिर आपने भी वही हाथ डालने हैं और फिर आप उसे अपने बालों में लगा रहे हो और अपनी स्किन पे लगा रहे हो, तो बहुत ज़्यादा बीमारियाँ आपको हो सकती हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती हैं। और अगर आप यूज़ करते हो तो अपने हाथों को वॉश करो, उसके बाद ही आप दूसरा कोई काम करो। तो बॉक्सिंग ग्लव्स ये मैंने लिए हैं आपके डीकैथलॉन से, अराउंड सोलह सौ सत्रह सौ रुपये के मुझे पड़े हैं और डिस्काउंट वगैरह चलते रहते हैं तो और सस्ते भी आपको मिल सकते हैं। वैसे दो हज़ार तक भी ये पहुंच जाते हैं। और इसके नीचे आपको क्या पहनना चाहिए वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मेरे इंजरी हो गई थी, बहुत ज़्यादा मेरे इंजरी हो गई थी नकल्स में और हाथों में, तो डायरेक्ट आप कभी भी ग्लव्स आपको नहीं पहनने। और मैंने मेरा पॉडकास्ट भी जो आने वाला है वेदांत के साथ में, मेरा दोस्त है वो प्रोफेशनल बॉक्सर है, टाइमिंग्स हमारी मैच नहीं हो रही है इस वजह से नहीं आ पा रहा वो।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने देखी कि पंच का इम्पैक्ट भी ज़्यादा पड़ रहा था बॉक्सिंग बैग पे जब मैं बॉक्सिंग कर रहा था, because build quality का भी इफेक्ट आता है जब आप पंच करते हो।
तो ग्लव्स के नीचे आपको हमेशा बैंड्स पहनने होते हैं, रिबन टाइप के बैंड्स आते हैं, जैसे कि ये, ये चार मीटर के हैं, one fifty seven point five N centimetre होगा। बॉक्सिंग रैप्स हैं, जो साइज़ है ये फोर मीटर्स का साइज़ है और ये अराउंड छः सौ निन्यानवे रुपये के मुझे पड़े हैं। वैसे तो मैं भी ये सीख ही रहा हूँ अभी।
तो जो प्रॉपर टेक्निक है बांधने की वो मैं आपको बताता हूँ। और जब भी मैं कहीं जाता हूँ तो हमेशा किसी न किसी से कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश करता हूँ और दूसरे की कहानी जानने की कोशिश करता हूँ। ये जिस तरीके से बैंड बांध रहे हैं ये प्रोफेशनल हैं, सूर्य प्रताप सिंह जो डीकैथलॉन में वर्क करते हैं पैसिफिक मॉल में, और ये भी पहले प्रोफेशनल बॉक्सर थे, फिर इनकी इंजरी हो गई थी तो इन्होंने ब्रेक ले लिया। तो इन्होंने मुझे बताया कि प्रॉपर तरीका क्या है बांधने का। जो तरीका है ये थोड़ा सा हार्ड है, कुछ लोगों को थोड़ा हार्ड लग सकता है, लेकिन जब आप रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आदत हो जाएगी। तो इस वीडियो को आप देख के भी बांध सकते हैं, इसको आप सेव भी कर सकते हैं, मतलब थोड़ा इसको क्रॉप कर लेना वीडियो को और आप इसको सेव कर लेना, जिससे कि फ्यूचर में आपको बांधनी हो आपको ग्रिप तो आप अच्छे से बांध लें। जब आप इतने प्रिकॉशंस लेते हैं, इतने तरीके से कोई भी काम करते हैं तो रिस्क जो होता है वो बहुत कम हो जाता है और आप किसी भी स्पोर्ट्स को या किसी भी गेम को बहुत लॉन्ग टर्म तक खेल पाते हैं।
ये यंत्र आप जब पहनते हो <laughs> तो आपने घुसाया हाथ और उसके बाद आपने ये लॉक किया, उसके बाद अगर आपने किसी को पंच कर दिया तो फिर आप जानते हो फिर उठ नहीं सकता इंसान। वैसे करना नहीं है, ये सिर्फ आपको फिटनेस तक ही सीमित रखना है, नहीं तो आप पे केस बन सकता है और आपकी लाइफ ख़राब हो सकती है।
तो ये है, ये आपने इस तरीके से अब उतारने के लिए भी एक सजासी है वैसे तो। तो क्योंकि हम लोग जिम वाले जो बंदे होते हैं उनमें पेशेंस बड़ा कम रहता है। एच I I T जो लोग करते हैं उनको भी बहुत दिक्कत रहती है, ये सब चीज़ें लॉन्ग प्रोसीजर लगते करते रहते हो और आप बैंड्स नहीं पहनते तो रिस्ट में रैप्स नहीं पहनते तो रिस्ट में आपको दिक्कत होने लग जाती है, जो एक एज के बाद होती होती है। और इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं होती, जब आप एज आपकी होती है तो आपको अपना फिटनेस रूटीन भी चेंज करना पड़ता है। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि वो भाई उम्र हो रही है, उम्र सबकी होती है, जो अठारह का है वो तीस का होगा, जो तीस का है वो चालीस का होगा। अब हम आ जाते हैं दूसरी चीज़ पे। तो आपको पता है मुझे underarmour की चीज़ें बहुत पसंद हैं और मेरे पास एक ब्लैक कलर की कैप है underarmour की, तो मैंने ये वाली कैप ली थी।
इंडिया में कस्टम ड्यूटी लग जाती है तो underarmour थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, सस्ते के लिए आप बाहर से भी underarmour मंगवा सकते हो।
तो यूजुअली मैं ये वाली कैप पहनता था, आपने देखा होगा मुझे काफ़ी सारी वीडियोस में ये वाली कैप इतने लोगों को पसंद है और ये वाली underarmour पर मिलती भी नहीं है। तो मुझे, मैं ज़्यादा underarmour नहीं खरीदता हूँ क्योंकि काफ़ी एक्सपेंसिव है, लेकिन कुछ चीज़ें उसकी ऐसी होती हैं जो मुझे लेनी पड़ जाती हैं। तो हाल में मैंने ये वाली जो कैप है वो ली थी। वैसे तो मेरे को अभी भी ये वाली पसंद है, लेकिन ये थोड़ी पुरानी होने लग गई है, तो मैंने ये वाली कैप ली थी और ये मुझे काफ़ी सही लगी थी। अभी मैं पहन के आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि मेरे बाल ख़राब हो जाएंगे, तो अब आने वाली वीडियोज़ में ये वाली कैप पहनूंगा। और ये काफ़ी मुझे डिफरेंट लगी। बेसिकली जो ये रॉक का जो ये जो बना हुआ है ना, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है और मुझे अच्छा लगता है। लेकिन इस वाली का जो था वो ज़्यादा बेटर था, इस वाली का थोड़ा सा उभरा हुआ है, लेकिन हमने ना ये चेक करी थी लाइट में, वीडियो में, तो ये ज़्यादा उभर के आ रहा था और ये ज़्यादा अच्छा लग रहा था। नेक्स्ट आइटम पे चलते हैं, CrossFit grips. इसको मैं इतने टाइम से ढूंढ रहा था। जितने भी लोग क्रॉसफिट करते हैं, जैसे क्योंकि हम लोग बार डिप्स, चिनअप्स, हाथ वाली एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा करते हैं, तो ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको अगर बहुत ज़्यादा अगर आप चिनअप्स करते हो, बहुत ज़्यादा लटकने वाली एक्सरसाइज करते हो, तो आपके हाथ में ना यहाँ पर आपके ये होने लग जाता है। मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं ये पहनूंगा तो लटकना जो है मैं थोड़ा ज़्यादा देर होल्ड कर सकता हूँ, क्योंकि हमें हाथ में ना दिक्कत होती है तभी हम छोड़ देते हैं ग्रिप को। अगर हमें दिक्कत नहीं होगी तो मुझे लगता है हम ज़्यादा देर तक लटके रहेंगे। और ये काफ़ी कूल है, ये बैंड है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बैंड है ये। और इसमें आपने ये मुझे लग रहा है राइट का, यहाँ राइट का ये इस पर लिखा हुआ भी है आपके कि कौन सा राइट का है। और हाथ डालना इतना टफ है इसमें, ये देख रहे हो आप, ये आपने डाला, ये आपके यहाँ हो गया, और फिर आपने ये यहाँ पर उंगलियाँ घुसा ली अपनी, ये ये थोड़ा सा ये रहता है इसका, ये ग्रिप है, और आपने इसको यहाँ से इसमें आपने घुसाया ऐसे इस तरीके से। और ट्रेनिंग तो दुनिया देखने वाली है कि भैया क्या चल रहा है, क्योंकि ये हर बार कुछ ना कुछ नया करता है। तो इस पे जब आपकी इस पे आप पकड़ोगे ना तो ये ऐसे होल्ड हो जाएगा और फिर आप कर सकते हो। तो जितने भी एथलीट्स हैं जिनको ये सब लेना चाहते हैं भाई डीकैथलॉन से आके ले सकते हो।
और ये मिलता भी बहुत कम है, मगर ये है कि इन सब चीज़ों को करने के लिए और लेने के लिए आपको एक्सरसाइज करनी भी ज़रूरी है और टाइम लगता है हर चीज़ के लिए ना। तो टाइम निकालना ये आपके ऊपर है कि आप निकाल पाओगे। मुझसे किसी ने पूछा भाई इतनी एक्सरसाइज के लिए टाइम तो होता नहीं है, तो गाइज़ ये सबका अपना अपना शौक होता है। जैसे कुछ लोगों का दारू पीना शौक है, पार्टी करना शौक है, अपना जिम करना है। तो गाइज़ हमें तो भाई बहुत पसंद है, हम तो बड़े खुश हैं ये ला के। ये बहुत दिनों से मैं ढूंढ रहा था और ये इसका भी काम हो जाएगा। ये जो है ये आपका पिलाटेज मिनी बैंड कहते हैं इसे, पिलाटेज के लिए। और जैसे ग्लूट्स की एक्सरसाइज होती है ना, तो ये आप इस तरीके से पहन के सकते हो। और सेवन के जीज़ है, फिफ्टीन एल बी एस। तो और मैंने जब डीकैथलॉन में बात करी थी तो उन्होंने बोला था बेस्ट है ये, इसकी cost around nine hundred ninety nine rupees है, तो भी हज़ार रुपये का पड़ता है। और इस तरीके से एक्सरसाइज होती है, आप देख सकते हो। मैं बताऊंगा अपनी वीडियोस में आगे चल के। उसकी जो प्राइस थी इस वाले प्रोडक्ट की थे सात सौ आठ सौ रुपये के। तो ये जितने भी मैं आपको मिनी बैंड के बारे में बता रहा हूँ, रिस्ट बैंड के बारे में बता रहा हूँ, इन सबके जो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक लगा दूंगा डीकैथलॉन के, तो आप वहाँ जाके देख लेना, वहाँ से आप ले सकते हो। और ये सारी चीज़ें यूज़ में आती हैं, ऐसी एक भी चीज़ नहीं है जो यूज़ में नहीं आती। नॉर्मल एक्सरसाइज करने जा रहे हो, मार्क का रिस्ट बैंड है, ये सारी कंपनियाँ जो जो मैन्युफैक्चर करा रहा है चीज़ों को, चाइना बना के दे रहा है। तो मुझे समझ में नहीं आता कि ये चीज़ें चाइना से कैसे आ रही हैं, हम ये सब चीज़ें क्यों नहीं बना सकते और क्यों नहीं बना रहे हैं, जब इतनी सारी फैसिलिटी है हमारी कंट्री में। तो मुझे पता नहीं कि हमें चाइना से लेने की ज़रूरत क्या पड़ रही है, लेकिन प्रोडक्ट अच्छा है तो मैंने ले लिया। एक क्यों लिया, अब आपको मैं ज्ञान देता हूँ इस चीज़ का। अब अगर आप बॉक्सिंग की बात करोगे तो बॉक्सिंग में मैं इतना मतलब जिसे कहते हैं ना हंड्रेड परसेंट मुझे नहीं पता, लेकिन फिफ्टी फोर्टी परसेंट तक मुझे पता है। और टाइकोंडो में मैं ब्लैक बेल्ट हूँ, जैसा कि आप लोग जानते हैं। और जिन लोगों को ट्रेनिंग करनी है वो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम ऑनलाइन ट्रेनिंग भी दे रहे हैं, मेरे साथ और भी कोचेज़ हैं। तो जो भी आपका गोल है फिटनेस से रिलेटेड, अगर आपको एथलीट बनना है, कोई भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी तो आप मुझसे पूछ सकते हो। प्लस अगर आपको जिम की ट्रेनिंग करनी है स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए जिनको ए एस है, बैक में प्रॉब्लम है, जिनको स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग करनी है, वो लोग मुझसे ट्रेन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर लगा दूंगा, व्हाट्सएप करना, और प्लीज़ वही लोग मैसेज करना जो सीरियस हों फिटनेस को लेके। तो अब आप कह रहे हो ये क्यों लिया, भाई मेरे लेफ्ट वाले थंब में थोड़ी सी इंजरी हो गई थी बीच में, और रिस्ट में भी मेरी थोड़ी इंजरी हो गई थी। और इंजरी देखो होती ही होती है, अगर आप किसी भी स्पोर्ट्स में हो, किसी भी you know fitness में ज़्यादा हो, एक्टिव हो, आपका एक्टिव लाइफस्टाइल है, तो इंजरी होती रहती है, तो उसके लिए परेशान नहीं होते। उसके लिए आप सॉल्यूशन ढूंढो कि ठीक कैसे हो गए। उसके लिए स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग और बहुत सारी और एक्सरसाइजेज हैं, रिहेबिलिटेशन एक्सरसाइजेज होती हैं जो मैं कराता हूँ ऑनलाइन भी, अब मैंने शुरू कर दिया है, तो मुझसे पूछ सकते हो। रिस्ट में अगर प्रॉब्लम है तो आप ये पहन सकते हो, और इसे पहनना बहुत आसान है। ये आपने पहन लिया और ये आपका ऐसे लॉक हो जाता है। नाइकी का ये आता है, बहुत मुश्किल से मिलता है। और दूसरे हाथ के लिए मैंने ये ले लिया है, तो ये आपने ऐसे लिया, ऐसे खींचा और अब मेरे दोनों हाथ अच्छे से लॉक हो गए हैं। तो जिम में आप सब ये सब चीज़ें आपकी यूज़ होती हैं, डिपेंड करता है आप कौन सी ट्रेनिंग कर रहे हो, कोई चीज़ लेना जो आपके यूज़ में हो। नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो हम आपको जिम में जाके बताएंगे कि हमें किस तरीके से ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें जो हम जिम में यूज़ करते हैं। तो keep watching thegroomingworld, I will see you next time. तब तक के लिए stay fit, stay stylish and stay groomed.